हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की टिप्स में मैं आपको चेहरे के रंग को बहुत ही ज़्यादा निखारने का और त्वचा से झुर्रियाँ और दाग धब्बों को दूर करने का एक बेहद असरदार उपाय बताने जा रही हूँ। इसके इस्तेमाल से आपकी त्वचा बहुत ही ज़्यादा ग्लो करने लगेगी, साथ ही बहुत ही ज़्यादा साफ़ सुथरी और निखरी हो जाएगी। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को ज़रूर क्लिक करें मेरे नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। इस नुस्खे के लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगा रोज वाटर, यानी कि गुलाब जल। आपको गुलाब जल लेना है एक चम्मच। गुलाब जल हमारी त्वचा को निखारता है, साथ ही इसके इस्तेमाल से हमारी त्वचा ग्लोइंग होती है, गुलाबी और निखरी हो जाती है। रोज वाटर हमारी त्वचा को बहुत ही ज़्यादा क्लीन और क्लियर बनाता है। इसके इस्तेमाल से हमारी त्वचा बहुत ही ज़्यादा साफ़ सुथरी और खूबसूरत हो जाती है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है विटामिन ई कैप्सूल। ये किसी भी मार्केट में आपको बहुत ही आसानी से उपलब्ध है और ये ज़्यादा महँगा भी नहीं है। इसमें आपको विटामिन ई कैप्सूल के इस तरह से इसका सारा ऑयल आपको इसमें मिक्स कर लेना है, लगभग दो कैप्सूल। इसका सारा ऑयल आपको निकाल देना है और इसमें मिक्स कर लेना है। विटामिन ई के इस्तेमाल से हमारी त्वचा की झुर्रियाँ बहुत ही जल्दी दूर हो जाती है, साथ ही हमारी त्वचा ग्लो करने लगती है। इसके अलावा विटामिन ई के इस्तेमाल से त्वचा के दाग धब्बे भी दूर होते हैं और त्वचा ग्लोइंग हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा गोरी निखरी और खूबसूरत हो जाती है। आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है इन दोनों चीज़ों को। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब आपको इसका इस्तेमाल करना है। इसका इस्तेमाल आप रात को या दिन को कभी भी कर सकते हैं। अगर आप रात में इसका इस्तेमाल करेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदा देगा। इस तरह से अपने चेहरे पर लगा करके और आपको मसाज करनी है। मसाज करने के बाद इसे लगा करके आपको आधे से एक घंटे के लिए छोड़ देना है। अगर आप रात को इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसे आप रात भर के लिए छोड़ सकते हैं लगा करके। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है त्वचा की झुर्रियों और दाग धब्बों को दूर करने में, साथ ही त्वचा को ग्लोइंग बनाने में। इसका इस्तेमाल आप रोज़ाना कर सकते हैं। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो।